इस कहानी की शुरुआत में हम फीफी नाम की एक छोटी सी लड़की को देखते हैं जो अपने मॉम डैड के साथ बैठी होती है और उसकी मॉम उसे बता रही थी कि अब साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि वो हमें चांद और पृथ्वी के बीच की दूरी भी बता सकती है। इस पर फीफी के डैड उससे पूछते हैं कि क्या मैं तुम्हें चांद के साइंस के बारे में और बताऊं? इस पर फीफी अपने डैड को साफ साफ मना कर देती है क्योंकि वो अपनी मॉम से चांद से जुड़ी कहानियां सुनना चाहती थी। उसकी मॉम उसे मून गॉडेस की कहानी सुनाती है कि किस प्रकार हजार साल पहले मून गॉडेस पृथ्वी पर ही रहा करती थी और वो एक योद्धा से प्यार करती थी। लेकिन एक दिन गॉडेस ने एक ऐसा मैजिकल सीरम पी लिया जिससे वो अमर हो गई और अमर होने के बाद चांद पर खींची चली गई। लेकिन वो योद्धा जिससे वो प्यार करती थी वो पृथ्वी पर ही रह गया और समय के साथ मारा गया क्योंकि वो अमर नहीं था। चांद पर मून गॉडेस अभी भी मौजूद है और वो उस योद्धा का इंतजार कर रही है जिससे वो प्यार करती थी। चांद पर मून गॉडेस के साथ उनका रैबिट भी रहता है जो उसे कंपनी देता है और मून गॉडेस अपने रैबिट से भी बहुत प्यार करती है। अपनी मॉम से ये कहानी सुनने के बाद फीफी अपने डैड से पूछती है कि क्या मॉम जो कहानी सुना रही है वो सच है। इस पर फीफी के डैड उसे बताते हैं कि अगर तुम्हारी मॉम तुम्हें बता रही है तो वो सच ही होगा। अगले सीन में हम फीफी को एक स्टिक पर रैबिट टॉय बांधकर उसके साथ खेलते हुए देखते हैं और यहाँ पर हमें पता चलता है कि फीफी के मॉम डैड मिलकर मून केक की एक छोटी सी शॉप चलाते हैं और उनके शॉप के केक पूरे टाउन में फेमस थे। फीफी की मॉम उससे पूछती है कि क्या तुम मून केक बनाने में मेरी मदद करोगी। इस पर वो राजी हो जाती है और मून केक बनाने में अपने पेरेंट्स की मदद करने लगती है और समय के साथ वो काफ़ी बड़ी भी हो गई थी। वो हमेशा मून केक बनाने में अपने पेरेंट्स की मदद किया करती थी और उनके साथ मिलकर टाउन में मून केक सेल करती थी और लोगों को भी उनका मून केक बहुत पसंद आता था। लेकिन एक दिन अचानक से फीफी की मॉम की तबीयत खराब होना शुरू हो गई और जल्दी उनकी डेथ हो जाती है। फीफी की मॉम ने मरने से पहले उसे एक रैबिट गिफ्ट किया था जिसे फीफी हर समय अपने साथ रखती थी। अब धीरे धीरे चार साल बीत गए और हम फीफी को अपनी मॉम की तस्वीर के सामने उनसे मून केक शेयर करते हुए देखते हैं क्योंकि फीफी आज भी अपनी मॉम को काफ़ी ज़्यादा मिस किया करती है। अब वो अपने डैड के साथ ही टाउन में मून केक सेल किया करती थी और साथ ही साइकिल से मून केक डिलीवर भी किया करती थी। लोग खुशी से फीफी के मून केक खरीदते थे और अब फीफी अपने डैड के साथ रहना सीख गई थी। एक दिन जब वो मून केक डिलीवर करके घर वापस आती है तो अपने डैड के साथ उनकी फ्रेंड को देखती है और वहाँ फीफी के डैड की फ्रेंड का बेटा भी वहाँ पर आया हुआ था। वो समझ जाती है कि उसके डैड अपनी फ्रेंड से शादी करना चाहते हैं, लेकिन फीफी को अपने डैड की फ्रेंड और उनका बेटा बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। और अब जब वो अपने डैड के साथ मिलकर मून फेस्टिवल के लिए घर को सजा रही होती है तो उसके डैड उसे बताते हैं कि उसे उनकी फ्रेंड से बात करनी चाहिए क्योंकि आंटी काफ़ी अच्छी है। लेकिन वो अपने डैड की फ्रेंड से बात करने से साफ साफ मना कर देती है क्योंकि उसे अपने डैड की फ्रेंड और उनका बेटा बिल्कुल भी पसंद नहीं था और वो नहीं चाहती थी कि उसके डैड अपनी फ्रेंड से शादी करे।
अब इससे पहले कि फीफी के डैड उसे फ्रेंड से बात कराने के लिए राजी करते, वहाँ पर उनकी फ्रेंड आ जाती है, जो फीफी के लिए उसका फेवरेट क्रैब्स लाई थी, क्योंकि उसे क्रैब्स खाना बहुत पसंद था। दरअसल उसके डैड की फ्रेंड किसी तरह फीफी को अपने करीब लाना चाहती थी ताकि फीफी उनके साथ फ्रैंक हो सके। अब इसके बाद फैमिली के सभी लोग एक साथ मिलकर डिनर करने के लिए डिनर टेबल पर आते हैं और फीफी वहाँ पर अपने रैबिट को डिनर टेबल से हटा देती है, क्योंकि उसकी मॉम ने कहा था कि रैबिट डिनर टेबल पर नहीं रहना चाहिए। इससे उसका रैबिट भी उससे गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है और अब सभी लोग एक साथ मिलकर वहाँ पर डिनर करने लगते हैं। लेकिन उसी दौरान जब फीफी अपने डैड को उनकी फ्रेंड से हंस हंस कर बातें करते हुए देखती है तो उसे ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि अब उसके डैड की फ्रेंड उसकी मॉम की जगह ले रही थी। फीफी को अपनी तरफ देखता देखकर उसके डैड की फ्रेंड उससे पूछती है कि तुम्हारे डैड ने बताया है कि तुम आज भी मून गॉडेस की कहानियों पर विश्वास करती हो। दरअसल सभी को पता था कि मून गॉडेस की कहानियां सिर्फ एक कहानी है, लेकिन फीफी को आज भी मून गॉडेस की कहानी पर पूरा विश्वास था और वो आज भी सभी को समझाने की कोशिश करती थी कि मून गॉडेस की कहानियां सच है। अब फीफी अपने डैड से पूछती है कि क्या आपको भी लगता है कि मून गॉडेस की कहानियां झूठी है? उसकी बातें सुनकर उसके डैड सभी के सामने कुछ भी नहीं बोल पाते, जिससे फीफी काफ़ी दुखी होती है, क्योंकि इसका मतलब था कि उसके डैड को भी मून गॉडेस की कहानियों पर विश्वास नहीं है। वो गुस्सा होकर वहां से अपने कमरे की तरफ चली जाती है, लेकिन इसी दौरान उसके डैड की फ्रेंड का बेटा उसके पास आता और उससे कहता है कि जल्दी तुम्हारे डैड मेरी मॉम से शादी करने वाले हैं। ये सुनकर फीफी को बहुत दुख होता है और अपने कमरे में आकर वो रोने लगती है। वो सोचती है कि काश इस समय उसकी मॉम उसके साथ होती तो फीफी को इन सब प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ता और सब कुछ पहले की तरह ठीक हो जाता। अब वो जब देखती है कि उसका रैबिट खिड़की से कूदकर बाहर चला गया है तो वो अपने रैबिट के पीछे जाती है और तालाब के किनारे पहुंच जाती है। चांदनी रात में उसे आसमान में चांद नजर आता है और उसे लगता है कि जरूर उसके डैड मून गॉडेस की कहानियों पर विश्वास ना करने की वजह से उसकी मॉम को भूलते जा रहे हैं, और अगर शायद वो किसी तरह अपने डैड को मून गॉडेस की कहानी पर विश्वास दिला दे तो वो अपनी फ्रेंड से शादी नहीं करेंगे और सब कुछ पहले की तरह ठीक हो जाएगा। लेकिन फीफी को अपने डैड को मून गॉडेस की कहानी पर विश्वास दिलाने के लिए सबसे पहले खुद मून पर जाना होगा, जो अभी के लिए इम्पॉसिबल था क्योंकि मून पृथ्वी से लाखों किलोमीटर दूर था। लेकिन वो इतनी आसानी से हार मानने वाली नहीं थी, इसीलिए वो चांद तक जाने के लिए रॉकेट बनाने का फैसला करती है और वो अपने इस मिशन में पूरी तरह से जुट जाती है। वो अलग-अलग तरह के रॉकेट का मॉडल बनाकर एक्सपेरिमेंट करती है और साथ ही रॉकेट बनाने के लिए ऑनलाइन बहुत सारा सामान भी मंगाती है, जिसे देखकर किसी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो करना क्या चाह रही है। लेकिन काफी दिनों के लगातार मेहनत और बहुत सारे रॉकेट प्रोजेक्ट फेल होने के बाद फीफी फाइनली अपने रैबिट के शेप का एक रॉकेट बनाती है, जिसमें बैठकर वो चांद पर जाने वाली थी। लेकिन उसके डैड की फ्रेंड के बेटे को भी फीफी के इस प्रोजेक्ट के बारे में पता चल जाता है और वो भी चुपके से उसके रैबिट रॉकेट में बैठ जाता है। अब फीफी अपने रैबिट के साथ रॉकेट में बैठकर आगे के सफर पर निकल पड़ती है। पहले तो उसका रॉकेट काफी धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा था, लेकिन जल्दी वो स्पीड पकड़ने लगती है और हवा में उड़ने लगती है। वो अपने रैबिट के साथ काफी तेजी से चांद की तरफ बढ़ रही थी, जिससे वो काफी ज्यादा खुश थी।
लेकिन अगले ही पल उसके रॉकेट का फ्यूल खत्म हो जाता है और वो अपने रॉकेट के साथ तेजी से नीचे गिरने लगती है और उसी दौरान उसके रॉकेट में छुपे हुए अपने डैड के फ्रेंड के बेटे के बारे में पता चल जाता है, जिसे रॉकेट में देखकर वो पूरी तरह से हैरान थी। लेकिन अब इससे पहले कि वो दोनों रॉकेट के साथ नीचे धरती पर गिरते, चांद से आती हुई एक रोशनी उनके रॉकेट के ऊपर पड़ती है, जिसके बाद उनका रॉकेट उस मैजिकल रोशनी में अपने आप ही चांद की तरफ बढ़ने लगता है। चांद के पास पहुंचने के बाद अचानक से कुछ मैजिकल जीव उनके रॉकेट के साथ खेलने लगते हैं, लेकिन फाइनली किसी तरह उनका रॉकेट चांद पर लैंड हो जाता है, जिससे फीफी काफी खुश थी। अब वो मैजिकल क्रिएचर उन दोनों को अपने साथ उड़ाकर मून गॉडेस के किंगडम में ले आते हैं, जो कि देखने में काफी ज्यादा खूबसूरत था और बिल्कुल बीच में मून गॉडेस का प्यारा सा पैलेस बना हुआ था। अब फीफी से मिलने के लिए मून किंगडम के मैजिकल मून केक आते हैं, जो फीफी से बात भी कर सकते थे। मून केक्स मून किंगडम में फीफी का स्वागत करते हैं और फिर इसके बाद वो दोनों को अपने साथ उस जगह पर ले जाते हैं जहां पर मून गॉडेस खुशी से गाना गा रही थी। मून गॉडेस के पार्टी में जाकर वो दोनों खूब एंजॉय करते हैं और गाना खत्म होते ही फीफी मून गॉडेस के गले से लग जाती है। मून गॉडेस से मिलकर वो बहुत खुश थी और वो मून गॉडेस को अपने साथ एक सेल्फी लेने को कहती है ताकि वापस जाने के बाद वो उस तस्वीर को अपने डैड को दिखाकर ये साबित कर सके कि मून गॉडेस सच में होती है। उसके कहने पर मून गॉडेस फीफी के साथ एक सेल्फी ले लेती है, लेकिन वो उस तस्वीर को फीफी को देने के बदले अपने लिए लाए गए गिफ्ट की मांग करती है। अब क्योंकि फीफी मून गॉडेस के लिए कोई गिफ्ट लाई नहीं थी, इसीलिए वो मून किंगडम के मैजिकल चिकन के साथ मून गॉडेस के लिए एक प्यारा सा गिफ्ट ढूंढने निकल पड़ती है और वो लड़का फीफी के रैबिट के साथ मून गॉडेस के पैलेस में ही रहता है। फीफी के वहां से जाने के बाद वो लड़का सोचता है कि क्यों ना वो मून गॉडेस के पास से फीफी के साथ सेल्फी वाली तस्वीर चुरा ले और वो ऐसा करने की कोशिश भी करता है, लेकिन इस दौरान वो एक जगह पर कैद हो जाता है और वहीं पर फंस कर रह जाता है। मून गॉडेस इस बात को लेकर काफी ज्यादा परेशान थी कि वो उस योद्धा से दोबारा कभी नहीं मिल पाएगी जिससे वो प्यार करती थी। अगले सीन में हम फीफी को देखते हैं जो मून किंगडम के मैजिकल चिकन के साथ मून गॉडेस के लिए एक प्यारा सा गिफ्ट ढूंढने के लिए जा रही थी, लेकिन उसी दौरान आसमान से अचानक से टूटे हुए तारों की बारिश होने लगती है, लेकिन वो किसी तरह इन सबसे बचते हुए मून के दूसरे साइड अपने क्रैश हुए रॉकेट के पास पहुंचती है। अब उसे अपने टूटे हुए रॉकेट शिप में मून गॉडेस का वो टॉय दिखाई देता है जो फीफी की मॉम ने उसे दिया था। वो उस डॉल को मून गॉडेस को गिफ्ट के तौर पर देने का फैसला करती है, लेकिन अगले ही पल मून किंगडम के मैजिकल चिकन फीफी से वो डॉल छीन लेते हैं और वो फीफी को अकेला ही वहां पर छोड़कर चले जाते हैं। अब फीफी वहां पर बिल्कुल अकेली थी। वहीं दूसरी तरफ मून गॉडेस के किंगडम में हम फीफी के रैबिट को देखते हैं जो मून गॉडेस के रैबिट को एक मैजिकल सीरम बनाते हुए देख रहा था। इसके बाद हम वापस से फीफी को देखते हैं जिसे गोबी नाम का एक मैजिकल डॉग मिलता है और वो दोनों जल्दी अच्छे दोस्त बन जाते हैं। फीफी गोबी की मदद से मून किंगडम के जाइंट और मैजिकल फ्रॉग पर बैठकर उन चिकन का पीछा करती है जो उससे मून गॉडेस का डॉल छीनकर भागे थे और जल्दी वो उन तक पहुंच भी जाती है और किसी तरह काफी मुश्किलों का सामना करने के बाद उसने मून गॉडेस की डॉल हासिल करने में कामयाबी पा ली थी।
लेकिन वो मैजिकल चिकन भी इतना आसानी से हार मानने वाले नहीं थे, इसीलिए वो लगातार फीफी से डॉल हासिल करने की कोशिश कर रहे थे, जिसके दौरान वो डॉल पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाती है। फीफी ये देखकर बहुत दुखी होती है क्योंकि सिर्फ डॉल की मदद से ही वो मून गॉडेस को खुश करके उससे अपनी सेल्फी वाली तस्वीर हासिल कर सकती थी और अपने डैड को ये विश्वास दिला सकती थी कि मून गॉडेस सच में है। वो दुखी होकर अपने साथ लाई मून केक खाने लगती है और इसी दौरान उसे मून केक के अंदर से एक टूटे हुए लॉकेट का हिस्सा मिलता है जो मून के शेप का था। लॉकेट के टूटे हुए उस हिस्से को देखकर वो समझ जाती है कि यही वो गिफ्ट है जिसके बारे में मून गॉडेस उससे बात कर रही थी। और फिर इसके बाद वो गोबी के साथ मून गॉडेस के पैलेस की तरफ उन्हें वो लॉकेट का हिस्सा देने के लिए निकल पड़ती है। पैलेस में पहुंचकर फीफी जब मून गॉडेस को लॉकेट का वो टूटा हुआ हिस्सा देती है तो मून गॉडेस बहुत खुश होती है, क्योंकि उस लॉकेट का एक हिस्सा पहले से ही मून गॉडेस के पास मौजूद था और उन्हें उसके टूटे हुए हिस्से की तलाश थी। मून गॉडेस उस लॉकेट के दोनों हिस्सों को आपस में मिलाने के बाद उसके ऊपर अपने पेट रैबिट के द्वारा बनाए गए मैजिकल सीरम को डालती है और अपने प्यार उस योद्धा को वापस से पाने का विश मांगती है। और अब देखते ही देखते वहां पर चारों तरफ बदलाव होना शुरू हो जाता है और मून गॉडेस के चारों तरफ लंबे लंबे पेड़ उगाते हैं और वो इस समय किसी मैजिकल फॉरेस्ट में मौजूद थी। और कुछ समय के बाद मून गॉडेस का प्यार वो योद्धा भी वहां पर आ जाता है, जिसे देखकर मून गॉडेस बहुत खुश होती है और उसे गले से लगा लेती है। लेकिन वो योद्धा नहीं बल्कि उसकी सोल थी, क्योंकि योद्धा की मौत तो सालों पहले ही हो चुकी थी, क्योंकि वो मून गॉडेस की तरह इमोर्टल नहीं था। योद्धा की सोल मून गॉडेस को बताती है कि अब मैं कभी वापस नहीं आ पाऊंगा, इसलिए तुम मुझे भूल कर लाइफ में आगे बढ़ो। इसके बाद उस योद्धा की सोल वहां से चली जाती है। मून गॉडेस ये जानकर बहुत दुखी होती है, जिसकी वजह से चारों तरफ अंधेरा छाना शुरू हो जाता है, क्योंकि मून किंगडम पूरी तरह से ही मून गॉडेस के मैजिकल पावर से बना था। फीफी उस छोटे लड़के और अपने बाकी दोस्तों के साथ इनविजिबल दीवार के उस पार ये सब देख रही थी और अगले ही पल वो दीवार के उस पार मून गॉडेस से मिलने के लिए चली आई थी। फीफी को देखकर मून गॉडेस उसे वहां से जाने को कहती है और उसे समझाती है कि उसकी मॉम हर समय उसके आसपास ही है और वो वापस जाए क्योंकि उसके दोस्त और उसके डैड उससे बहुत प्यार करते हैं। दीवार के उस पार से वो छोटा लड़का ये सब देख रहा था और अब उसे काफी चिंता होने लगी थी क्योंकि बाहर से उसे लग रहा था कि फीफी अंदर फंस गई है, इसीलिए वो दीवार को तोड़कर अंदर आ जाता है और फीफी को वापस चलने को कहता है। वापस जाने से पहले फीफी मून गॉडेस को बताती है कि आप जिससे प्यार करती थी वो भले ही चला गया हो, लेकिन किंगडम के सारे जीव आपसे बहुत प्यार करते हैं क्योंकि आप काफी ज्यादा खूबसूरत हो। अब एक एक करके मून किंगडम के सारे मैजिकल जीव मून गॉडेस के गले से लग जाते हैं, जिससे मून गॉडेस को काफी अच्छा लगता है और उनके खुश होते ही मून किंगडम में वापस से रोशनी आ जाती है और सारे जीव बहुत खुश थे। अब मून गॉडेस फीफी को अपने साथ सेल्फी वाली वो तस्वीर दे देती है, जिसके बाद फीफी अपने रैबिट को मून पर ही छोड़ने का फैसला करती है क्योंकि वो मून गॉडेस के रैबिट का एक अच्छा दोस्त बन गया था। इसके बाद फीफी अपने फ्रेंड गोबी को बाई बोलकर धरती पर जाने के लिए निकल पड़ती है वो जब अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करती है तो गर्मी से मून गॉडेस के साथ की उसकी तस्वीर जलने लगती है, जिससे वो बिल्कुल भी दुखी नहीं होती और तस्वीर को जल जाने देती है, क्योंकि उसने चीज़ों को एक्सेप्ट करना सीख लिया था और अब वो किसी के लिए कोई चीज़ साबित नहीं करना चाहती थी। अर्थ पर वापस आने के बाद वो उस छोटे लड़के को लेकर अपने घर पर जाती है और अब वो उसे अपना छोटा भाई और उसके डैड की फ्रेंड को अपनी मॉम एक्सेप्ट कर लिया था, जिससे फीफी के डैड भी बहुत खुश थे और अब वो अपनी हैप्पी फैमिली के साथ खुशी से रहने लगती है। एक दिन जब रात में फीफी तालाब के किनारे बैठी होती है तो एक सारस फीफी के पास आता है और अगले ही पल वो अपने झुंड के साथ आसमान में चांद की तरफ उड़ जाता है। सारस को देखकर उसे लगता है कि शायद मून गॉडेस उससे मिलने के लिए पृथ्वी पर आई थी। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा ले।